फर्स्ट अपॉल एडड़ेट नॉलेज इंडिया 3346 आपने मेरे आसिव भाई का दिल तो रहा है आपने उसके तारीफ की लास्ट वीडियो में पर आपने उसे ब्रो बोल दिया ऐसा जुल्म क्यों किया आपने उसके उपर अगर आपने उसे ब्रो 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 बोला है तो इस वीडियो पर कॉमेंट करके सब कुछ क्लियर कर लो या फिर अगर आपने उसे ब्रो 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 बोला है तो भाई ये तो गरवर हो गया बैचारा दो दिन से डिस्परेशन में है क्या added knowledge India 3346 comment करेंगी इस वीडियो पे तुमको भी यही जानना होगा तो like जरूर करना 100 like का target रखे हैं इस वारत तो hey guys प्रिंस एर और आज हम One Piece के 9 mythical devil fruit के बारे में जानने वाले हैं उनके power और उनके users को explain करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं mythical johan type mythical johan type में वो यूजिस आते हैं जिनको mythical या legendary powers मिलती है उन creatures के power जिनको हमने खिसे कहानियों में सुना है like dragons mythical johan सब type है johan fruit का जो काफी ज़्यादा rarest devil fruit में हैं लोग या devil fruit से भी ज़्यादा rare है और rare होने के साथी साथ सबसे ज़्यादा powerful भी है mythical johan अपने आपको transform करता है परमिसिया टाइप नीचर में जैसे हम सब जानते कि लूफी का power mythical टाइप है लेकि उसकी body rubber की है जो एक परमिसिया डेविट फूट का नीचर है जैसे के हीतो हीतो नो मी मॉडल नीच के एक mythical टाइप है लेकिन जब लूफी गेर फाब यूज नहीं करता है तब उसकी body परमिसिया state में रहती है जिसमें उसको rubber की power मिलती है mythical johan एक से ज़्यादा ability को show कर सकता है लेकि जब kaido azura dragon form में होता है तब वो creator control में कर सकता है elements को like fire, lightning, bins साथी में वो अपने power flame cloud को use करकी किसी पीज़ को fly और lift करवा सकता है लेकिन यहां ऐसा भी नहीं है कि वो लोग या users के तरह उस element में transform हो सकता है लाइक जैसे कि अपन एस वो पर पूरे body को fire में convert कर सकता है उस चीज़ में transform हो सकता है पर mythical टाइप में तुम element के power use control कर सकते हो पर transform उसमें नहीं हो सकते हो तो यह तो था mythical johan टाइप की introduction अब हम बात करते हैं उसके कौन-कौन से यूजर से और उन यूजर के devil foot की powers क्या है तो चलो सबसे पहले हम तोड़ी तोड़ी नोमी model phoenix से बात करते हैं जो अपने marco the phoenix के पास है marco first division commander था white beard का crew को join करने के बाद marco सीथा white beard के closest परसेंट में आता है और आगे चलके वो right hand भी बनता है summit war up marine ford में white beard के मरने के बाद marco leader ही बनता है तब तक के लिए जब तक कि crew के लोग अलग अलग नहीं हो गये payback war में तोरी तोरी no me model phoenix एक mythical type devil foot है जिसके कारण marco एक phoenix में transform हो सकता है या फिर hybrid phoenix भी हो सकता है एज़र johan type होने के बाद marco बहुत ज्यादा powerful हो याता है इतना ज्यादा powerful को ancient johan type को अराम से handle कर लेता है साथी में जब big mom का ship point chanted mama जब वानों पर इंटरी कर रहा था तब marco एक रिपायर से उस ship को गिरा देता है नीचे और आगे चलके marco big mom के साथ class भी करता है मारको काफी जदा फास्ट है खास करके fly करने में एक बार उसने white weight को बचाया था किजारू से जब किजारू अपने सबसे deadliest attack यूज कर रहा था white weight के खिलाब marco अपने bird legs से बड़े से बड़े धुरंदर को पचार चुका है on top of that marco का पास self regeneration के बावर है जो काफी जाता है उसी तरीके से marco भी दुवारा से reborn हो सकता है no matter कितना ज्यादा भी इंजर हो वापस से heal होके normal हो सकता है marco अपना healing flame से खुद को तो regenerate करी सकता है kaido one of the most powerful pirate में से एक माना जाता है और साथी में वो formal one of the four emperor है मतलब था वो ज्यादा famous था world strongest creature के नाम से अगर उसके पास johan type devil fruit नहीं भी होती तब भी उसके पास legendary supreme physical power को hold करता है kaido के पास mythical johan type devil fruit है जिसके कारण वो azura dragon form में transform हो सकता है या पर human hybrid dragon form भी ले सकता है उसका full beast form इतना ज्यादा massive इतना ज्यादा gigantic है एक छोटे town को पुरा cover कर सकता है उसका body एक extremely durable blue scale से cover रहता है जिसका मतलब यह है कि उसका body इतना ज्यादा strong है इतना ज्यादा thick है कि उस पे किसी भी चीज का असर्ड नहीं होता है जब तक हो end माना हो Kaido अपने mouth से fire blast भी कर सकता है जो कि इतना ज्यादा powerful है कि बरेस वरे सहर को या फिर बरेस वरे structure को तबाह कर सकता है और अगर वो अपने breathing flame को अपने body पर cover कर ले तो उसका intensity यह तरह ज्यादा होता है कि कोई सब्टाम उसके नलदीक आएगा तो तुरंती milt हो जाता है Kaido ने अपने devil fruit को master कर लिया है जिसके करना वो बीना transform हुए हुए भी flame class को control करके किसी बरेस बरे island को भी lift कर वा सकते है जैसे कि अपना home time ओनिकासीमा को और Kaido ही उन rare peoples में आता है जो तीनो को तीनो हाकी को use कर सकता है अगर आपको तीनो हाकी के बारे में जाननी हो तो कार्ड में आपे description में link में जाएके चेक जरूर करना नमबर 3 हीतो हीतो no me model Nika तो ये devil fruit अपने लूफी को पास है लूफी जब 7 साल का था तब उसे गोमू गोमू नोमी एक permission type devil fruit को खाया था जो कि red hair pirate के एक तीजोरी में था गोमू गोमू नोमी खाने का बाद उसको rubber की power मिलती है जो कि उसको stretch, bounce, bend, twist यहां तक inflate करने की सकती देती है मतलब अपने सरीर के किसी भी अंग को बड़े gigantic full आने में स्टार्टिंग में लूफी अपने powers को control नहीं कर सकता है लेकिन 10 सार के training के बाद वो कुछ हद तक उससे control कर लेता है और फिर जाब उसने silver rally के साथ 2 सार के training ली तब उससे वो master कर लेता है लेकिन फिर हमें one of control में पता चलता है कि यह तो हीटो हीटो नोमी model नीका है एक mythical johan type जो कि अपने user को sun god नीका के power परदान करता है और साथ ही वो परमेशिया वाले nature को भी hold करता है जैसे कि rubber की power को और यह mythical johan devil fruit लूफी को यह अलाव करता है वो यह power को किसी भी तरीके से use कर सकता है जब तक वो सूच सकता है मतलब वो जो चीज़ imagine करेगा वो चीज़ reality में कर लेगा mythical power को अवेक करने के बाद लूफी को पास और भी ता strength, power और durability आयाती है जिस currency उसके बाकी forms उसके नए forms के सामने टिक नहीं पाते लेकिन यह कुछ ज़्यादा ही काटूनिस हो जाता है इवन काईडो भी इसे कॉमिक का पेजी वोलता है तो इससे related आप नेक्स वीडियो बात करेंगे जहां लूफी के एर 5 वर्स इस काईडो को explain करेंगे चैनल को subscribe करेंगे बेल आइकोन पे click कर लेना mythical power awakening के बाद लूफी का रवर नेचर को दूसरे चीजों में transform कर सकता है जैसे कि जब काईडो लूफी पे अपना attack कर रहा था तो लूफी ground को stretch करेंगे काईडो पे उस attack को bend कर देता है लेकिन इसके साथ drawback भी है अगर लूफी इस power को जाया दिर के लिए hold करेगा तो उसके लिए उसको strength और हुजाए चाहिए होगी जो कि उसके पास अभी उन नहीं है इनू इनू नो मी moral okuji no makami मतलब dog dog fruit और ये डेविड fruit को यामाटो ने खाया था जो काईडो का बेटा है बेटा यामाटो ने भूख के कारण इस डेविड फूट को खाया था और काईडो का कोई ऐसा plan नहीं था ये डेविड फूट यामाटो ही खाया ओर्डिन के मौत के बाए यामाटो ने उसका रहन सहन उसका तरीका और्डिन के हर चीज को नकल करने लगी जिसके पर लाम शुरूप यामाटो ने एक पुरूस बनने का फैसला किए मतलब मेल मतलब काईडो का बेटे के तावरे पह्चानने का फैसला किया यामाटो एक बेहें सक्ति साली योधा है पास्ट में Yamato Ace के साथ भी लड़ती है जो काफी पावरफुल लोगिया यूजर है फिर Ace को समझ आता है कि Yamato काफी ज्यादा पावरफुल है और वो ये भी बोलता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा है तुम इतनी ज्यादा पावरफुल हो लेकिर फिर भी कैप्टन की नहीं हो Yamato का devil fruit डॉक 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 फूट उसो transform करने मदद करता है एक divine wolf में as well as human divine wolf transformation से पहली उसके पाफी ज्यादा पावर रहती है लेकिन transformation के बाद उसके पाद insane amounts of power और abilities आ जाती है इतना insane कि Kaido the emperor of sea को भी टक्कर देने लगती है नेक डूनेक जबकि Kaido उस तरह अपने सबसे powerful form मेराता है human dragon form में बाखी सब mythical johan type के तरह Yamato को पासल elements की power है जैसे कि वो ice को create कर सकती है जिसके करना वो ice के मंद से attack भी कर सकती है और defense भी कर सकती है नमबर फाइब ही तो ही तो नोमी मॉडल दाइबुट्सू Sengoku दी बुद्धा former fleet army था तब तक जब तक marine ford नहीं हुआ था marine ford के बाद Sengoku ने अपना position रेटार ले लिया और उस position पे Sakajuki अब राज करता है और तो बैठता है Sengoku एक काफी बड़ा नाम है जैसे कि white bear, goldie the roger, monkey the garp, silver rally Sengoku एक काफी ज़्यदा advanced fighter है hand to hand combat में 22 साल पहले marine ford में जो Sengoku तबाही मचा रहा था तब monkey the garp और Sengoku मिलकर उसे रोकते हैं जिस कारण से marine ford आधा तबाह हो जाता है और Seki को यहां कमजोर इंसान नहीं थे जाकर पकड़ लिए Seki यहां पर master swordsman था जो अपने एक strike से पूरे marine force को तबाह कर देता है Sengoku के पास mythical juhan type fruit है जिसके मदर से वो बुद्धा में transform हो सकता है जाइगांटिक बुद्धा में Sengoku के पास पाहले से insane amount of power है लेकिन जब वो transform होता है बुद्धा में तब उसकी power छपपर फार देती है Sengoku अपने power के use से sock wave को भी create कर सकता है जो कि बुद्धा form में होता है और वो इतना ज़्यादा powerful होता है कि black V8 भी से hold नहीं कर पाता है जब उसके पाद दो-दो devil fruit की power रहती है तो अगर आप यहां तक देख रहे हो तो आपको हीतो हीतो नोमी की कसम like से रो subscribe करके जाना मतब जाना नहीं आगे देखना तो आप आते है नमबर 6 से हीतो हीतो नोमी मौडल ओनियूडू हीतो हीतो नोमी मौडल ओनियूडू एक mythical टाइप जोहां फ्रूट है जो अपने यूजर को एक gigantic large monk योकाई में transform करता है जिसका यूजर एक fox रता है ओनिमारू ओनिमारू एक flame fox है जब ओनिमारू का master मरता है सिमोत्सू की उसी मारू तब ये कवा मात्सू के साथ weapons को steal और collect करता है विकोज इन सब को काईडो से लड़ना होता है जब कवात मात्सू को capture कर ले जाता है तब ओनिमारू हीवन फॉर्म लेके भी weapons को collect करता है और उसके protection भी क का साथ साथ उसका strength काफी जादा बरा है इतना जादा बरा कि सर जोरो को भी match कर पा रहा था नंबर सेबन हीवी हीवी नो मी मॉडल यमाटा नो ओरूची एक ए स्नेक स्नेक फूरूट जिसको ओरूची खाया था और यह one of country का last sogan भी था और साथ ही में लास्ट मेंबर भी थ पूरो जूमी फैमिली का इसनेक इसनेक डेविल फूट एक जिसके कारण ओरूची के पास आठ इसनेक का हेट आ जाता है मतलब आठ सांप का सर्ण जो आपस में सोचने और समझने के सकती रगते हैं ऐस जोहान टैप होने के कारण इसके पाफ से strength काफी अच्छी है physical power भी का इसको हमने कभी अपना full potency पे लड़ते या फी यूज करते वह नहीं देखा है और उच्छी अपने 8-8 snake में ट्रांसफर्ण होने के बाद भी काफी एक्स्टेवली पावर फूर रहता है मतलब externally durable रहता है यूमा यूमा नोमी model Pegasus aka horse horse fruit कैसे कैसे devil fruits आ रहे इसमें अब ये भी mythical type जोहान fruit है जो अपने user को Pegasus की power देता है मतलब hybrid Pegasus भी बना सकता है Pegasus होने काल उनको fly भी कर सकता है और दूसरों को उडा के ले भी जा सकता है तो मैंने इसका user का नाम नहीं पता है इसका user का नाम है stronger तो Dr. Q का horse रहता है Dr. Q हमें से बीमार रहता है तो वह अपने horse को जो इसका नाम है stronger रहता है उसको devil fruit खिला के Pegasus में ट्रांसफर्म कर देता है तो बस इसका नहीं यही तक की नमबर नाइन इनू इनू नो मी मॉडल क्यूबी निनू कित्सु ने एक एक डॉग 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 डेविल फूड जिसके user कैतरिना रहती है दाउन में लॉग कर दिया जाता है कि यह कापी खतनाग रहती है फिर मार्सल ली टीच अपने कुरू को इक खठा करने के लिए इंपल डॉग में जाता है फिर वहां पर कैटिना को आजाद करता है और अपने ब्लैक ब्लैक बीड पाइलेट में जॉइन कर लेता है वह इतन लाथी में सेन गोकु के सॉक्वेक को भी सर्वाइब कर लिए जबकि सेन गोकु बुद्धा फॉर्म में था तो यही था नाइन मिथिकल टाइप डेविल हुड इसमें दो चार काफी फालतु ही थे लेकिर बाकि सब काफी पावरफल और स्ट्रॉंग भी थे लाना डेविल फूट को एक्स्पेंड कर दिया उनके यूज़श को एक्स्पेंड कर लिया उनके पावर च्पी जान लिये तो अगर आपको डेविल फूट के बारे में जान नहीं हो डीटेल में तो आप डिस्क्रिप्शन या पर यह वाले वीडियो चेक करके देख सकते हूँ या फिर अगर आपको इंट्रेस्ट हो नारूटो में या फिर जेजेके में तो आप यह वाले वीडियो पर चेक कर लेना जा आपने आसीब भाई और अबजीत भाई काफ़ेतन मेहनत भी कर रहे हैं तो तब तक के लिए आप देख तेरी ओटाकू वाइच